नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे आप आपका Windows सिस्टम का, आपका कंप्यूटर का डेटा वगैरह पहले से ही मतलब सिक्योर करके रख सकते हैं। तो दोस्तों क्या होता है, हम लोग Windows इंस्टॉल करने के बाद जितना भी फाइल फोल्डर यहाँ पे यूज़ करते हैं, मतलब Desktop में आपको दिखाए थे जितना भी फोल्डर है, यहाँ पे देखिए Download हो गया, Download में जो भी फाइल वगैरह Download करते हैं, Documents में जो भी सेव करते हैं, पिक्चर में हो गया, कोई पिक्चर रखते हैं, म्यूज़िक हो गया, वीडियो हो गया, यहाँ पे Desktop दिख रहा है। तो जितना भी फोल्डर यहाँ पे दिख रहा है आपको सब कुछ मतलब दोस्तों ये वाला C drive में रहता है। तो यहाँ पे C drive में रहता है। तो मान लीजिए C drive में कहाँ रहता है, देखिए यूज़र के अंदर जो भी आपका करंट यूज़र है, करंट यूज़र के अंदर आपको ये वाला फोल्डर सब कुछ यहाँ पे रहता है। तो इससे खतरा क्या होता है दोस्तों, आपका अगर C drive corrupt हो गया तो उस सिचुएशन में आपको दिक्कत आ जाता है। मतलब ये वाला फाइल फोल्डर जो आपने सेव करके रखा हुआ है, जो भी मतलब फोल्डर में हो गया, Download, Documents, Desktop, जहाँ पर भी मतलब आप फाइल फोल्डर सेव करके रखा हुआ है, वो वाला फाइल फोल्डर पाने में दिक्कत हो जाता है। क्योंकि C drive का अगर corruption हो जाए तो उस सिचुएशन में आप रिकवरी कर तो सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको दिक्कत बहुत सारा पड़ जाता है, क्योंकि आपको फिर से hard drive को खोलना पड़ता है। क्योंकि hard drive अगर आप C drive को फॉर्मेट कर देंगे तो पूरा डिलीट हो जाएगा। तो hard drive खोल के दूसरा सिस्टम में लगाना पड़ता है और लगाने के बाद ही मतलब आप रिकवरी कर सकते हैं। तो हाँ, इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, तो सिंपल सा टिप्स है दोस्तों, इसको आप अगर फॉलो कीजिएगा तो जितना भी आपका फाइल फोल्डर का Backup है वो पहले से ही आप सेव करके सिक्योर करके आपके सिस्टम में रख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे निवेदन है, आप अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको दबा के रखिए, क्योंकि मैं टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो अपलोड करता ही रहता हूँ, आपको समय पर नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो देखिए मेरे पास है यहाँ पे ई ड्राइव आपको दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, जितना भी फाइल फोल्डर आप लोगों को दिखा है इतना यहाँ पे वो वाला डी ई ड्राइव में आपको सेव करके दिखाएंगे कैसे आप सेव कर सकते हैं। तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा दोस्तों, आपका जितना भी फाइल फोल्डर है वो वाला ई ड्राइव में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसके लिए Properties में जाना पड़ेगा और यहाँ पे देखिए लोकेशन है, लोकेशन में जाके आप देख सकते हैं साफ साफ यहाँ पे C drive में अभी करंट लोकेशन दिख रहा है। तो इसको क्या करना है, आपको ई ड्राइव में कन्वर्ट कर देना है। तो ये वाला ई ड्राइव में कन्वर्ट हो जाएगा। तो क्या होगा, जितना भी फाइल फोल्डर आपका वहाँ पे आप रखेंगे, सेव करेंगे, तो वो वाला ई ड्राइव के अंदर आपका फोल्डर बना के वहाँ पे चला आएगा। तो इसको सिंपली ओके कीजिए, येस कीजिए और सिंपली ओके कीजिए। तो देखिए ओके करने के बाद ही तुरंत ही थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए। हाँ, ओके करने के बाद देखिए यहाँ पे एक यूज़र बोल के एक फोल्डर आपका क्रिएट हो गया और उसके अंदर देखिए Download के अंदर जितना भी फाइल फोल्डर है वो वाला यहाँ पे दिख रहा है। तो ऐसे ही मतलब आप दूसरा जो फोल्डर आपका चाहिए, मतलब Desktop वाला चाहिए, Desktop में ज़्यादातर हम लोग मतलब फाइल फोल्डर रखते हैं, तो Desktop भी आप कर लीजिएगा। यहाँ पे जो, जो भी मतलब आप जो भी ड्राइव में आप कन्वर्ट करना चाहते हैं उस ड्राइव के मतलब पाथ को आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। तो इसको पाथ मत चेंज कीजिए दोस्तों, सिर्फ मतलब ड्राइव का लेटर चेंज कर दीजिए, उससे मतलब हो जाएगा। तो हमें डॉक्यूमेंट भी चाहिए तो डॉक्यूमेंट भी कर दिए। तो इसके बाद मतलब दोस्तों यहाँ पे येस कर दिए, येस कर दीजिए और ओके कर दिए। तो देखिए मैंने तीनों फोल्डर का लोकेशन मैंने चेंज कर दिया, मूव कर दिए ई ड्राइव में। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, और ये भी म्यूज़िक, पिक्चर और वीडियो भी चाहिए तो आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने तीनों फोल्डर का मतलब लोकेशन चेंज कर दिया। तो अभी क्या होगा, जितना भी फाइल फोल्डर यहाँ पे मतलब सेव होगा तो ई ड्राइव में मुझे मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको देख देख सकते हैं तीनों फोल्डर आपको दिख रहा है। तो अभी मैं लाइव प्रूफ आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे Desktop के अंदर एक फोल्डर क्रिएट करके, फाइल क्रिएट करके आपको दिखाऊंगा कि लाइव प्रूफ के यहाँ पे सेव हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए न्यू एक फोल्डर ले लिया मैंने। तो तुरंत ही देखिए यहाँ पे भी न्यू फोल्डर एक बना के आ, मतलब यहाँ पे भी क्रिएट हो गया। तो यहाँ पे चलिए नाम चेंज कर देते, तो टेस्ट वाला नाम रख देते। तो तुरंत ही देखिए यहाँ पे भी मतलब ई ड्राइव के अंदर भी टेस्ट वाला फोल्डर मतलब आपका दिख रहा है। तो ऐसे ही मतलब दोस्तों आप बहुत ही इजी तरीके से, स्मार्ट तरीके से मतलब आपका जो फाइल फोल्डर है उसको आप पहले से ही सिक्योर करके आपके windows में रख सकते हैं। और कोई भी दिक्कत आए, कोई परेशानी आए, मतलब C drive corrupt हो गया, कुछ भी हो गया, तो उसके करप्ट होने से आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा और सिंपली आप मतलब C drive को आप फॉर्मेट डायरेक्टली कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना और सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको दबा के रखिए। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। और कोई भी प्रॉब्लम होगा कमेंट सेक्शन में डालिएगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा आंसर देने का।